हेलो फ्रेंड्स, हमारे चैनल में आपने आलू पराठा का रेसिपी देखा और बहुत पसंद किया। आपकी खास फरमाइश पे हम आज आपके लिए लेके आए हैं एक और पराठे की रेसिपी जो है mooli ka paratha. ये मूली से बनता है और ये बहुत ही स्वादिष्ट है और बच्चे बड़े सभी इसे बड़े चाव से खाते हैं और ये बनाना भी बहुत आसान है। mooli paratha बनाने के लिए हमने ले लिए हैं दो मूली, जिसे इंग्लिश में Radish कहते हैं, तेल तीन से चार चम्मच, हल्का कटा हुआ अदरक और हरी मिर्च, बारीक कटा हुआ हरा धनिया, नमक स्वाद अनुसार, एक चम्मच जीरा और एक चम्मच हल्दी पाउडर। सबसे पहले हम मूली को छील देंगे और इसे ग्रेटर की मदद से ग्रेट कर लेंगे, यानी कि इसे बारीक कद्दूकस कर लेंगे इस तरह। इसके बाद इसे हाथ से निचोड़कर हम सारा इसका पानी हटा देंगे। पानी हटाने से इसका कड़वाहट कम हो जाता है, तो नहीं तो बच्चे कभी अमूमन नहीं खाते हैं कड़वा हुआ तो। तो ये हमने मूली को कद्दूकस करके तैयार रख लिया है। अभी हम एक कढ़ाई ले लेते हैं, इसमें डाल देते हैं चार चम्मच तेल। आप तेल के बजाय देसी घी भी इस्तेमाल कर सकते हैं, उससे इसका स्वाद, फ्लेवर, टेस्ट बहुत अच्छा बढ़ जाता है। तेल गर्म होने के बाद इसमें डाल देते हैं जीरा, कुटी हुई हरी मिर्च और अदरक, हल्दी पाउडर और कद्दूकस किया हुआ मूली यानी Radish. इसमें डाल देते हैं स्वाद अनुसार नमक और इन्हें अच्छी तरह से मिला लेते हैं। आप देख सकते हैं कितना सुनहरा रंग आ, आ चुका है इसका, बहुत सुंदर दिखता है। इसमें ऊपर से डाल देते हैं बारीक कटा हुआ हरा धनिया। तो ये हमारा फिलिंग तैयार हो चुका है मूली पराठे का। ये मूली नरम होने तक इसे हम पकाएंगे, फिर इसे हम एक प्लेट में निकाल के रख लेंगे कुछ इस तरह। अभी हम इसका डो तैयार करेंगे। इसके लिए हमने ले लिया है गेहूं का आटा। इसे थोड़ा-थोड़ा पानी मिलाकर हम इसे अच्छी तरह से गूंद लेंगे। हमने वीडियो के इस भाग को फास्ट फॉरवर्ड किया ताकि आपका समय का बचत हो। अब जितना अच्छा इसे गूंदेंगे इतना अच्छा वो पराठे का टेस्ट आएगा। ये गूंद के हमारा आटा तैयार हो चुका है। अब ये पराठे के डो को हम एक पेड़ा बनाएंगे। इसे आटे में डिप करके हम इसे अच्छी तरह से बेल लेंगे। इसे ज़्यादा ही बेलना है क्योंकि ये पराठा है ना कि चपाती। इसमें हम सेंटर में फिलिंग रखेंगे मूली का। ध्यान रखें आप ज़्यादा फिलिंग रखें इसमें, क्योंकि बच्चों को तभी ये अच्छा लगता है ज़्यादा फिलिंग होने पर ही। इसे एज को ऐसा मिला लेंगे जैसे क्रिम्पिंग भी कहते हैं, और इसे फिर से हल्के हाथ से हम बेल लेंगे। इसे ज़्यादा ही बेलना है। अगर मूली का स्टफिंग बाहर दिखाई देता है तो कोई हर्ज नहीं, इसे और भी सुंदर लगता है सेकने के बाद।
अब ये पराठे को हम नॉन स्टिक तवा में डाल देते हैं सेकने के लिए। इसे हमें दोनों बाजू से सेकना है और सेकते वक्त इसमें हम तेल या घी का इस्तेमाल कर सकते हैं या बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कितना सुंदर कलर आया है। हम अब इसे पलट कर दूसरा साइड से भी इसे सेक लेंगे। आप आंच धीमा रख के इसे काफ़ी देर तक सेकें, नहीं तो बाहर से पक जाएगा और अंदर कच्चा ही रह जाएगा। देखिए कितना सुंदर रंग आ गया है पराठे का। तो ये mooli paratha हमारा अब तैयार हो चुका है। हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। और वो पराठा ही क्या जिसमें मक्खन ना डाले, तो हम इसमें अभी डाल देंगे एक बड़ा चम्मच मक्खन। हमने यहाँ सॉल्टेड बटर यूज़ किया है, आप अनसॉल्टेड बटर यानी कि सफ़ेद मक्खन भी इस्तेमाल कर सकते हैं इसके जगह। अभी इसे हम पिज़्ज़ा की तरह चार टुकड़ों में काट लेंगे। आपके पास अगर पिज़्ज़ा कटर हो तो उसका मदद से भी इसे आप काट सकते हैं। तो ये बन गया हमारा mooli paratha. आप देख सकते हैं कितना आसान है ये बनाना। बच्चे बड़े दोनों को ये बहुत पसंद है। तो आप इसे ज़रूर घर में ट्राई कीजिए और कमेंट्स में लिखिए आपको पसंद आया कि नहीं। ये mooli paratha को यहाँ हमने सर्व किया है दही के साथ। आप देख सकते हैं इसका स्टफिंग कितना सुंदर दिखता है। आप इसे ज़रूर घर में ट्राई कीजिए और बच्चों को भी खिलाइए, उन्हें भी बहुत पसंद आएगा। हमारे चैनल को लाइक और SUBSCRIBE कीजिए ताकि ऐसे और भी वीडियोस हम आपके लिए ला सकें।
ऐसे और वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक और SUBSCRIBE कीजिए। धन्यवाद।